हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं TechBitanAll. और दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आपका जो वैक्सीन जो है कोविड वैक्सीन लेने के बाद आपका जो वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट है, उस वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट के साथ आप कैसे आप अपना जो पासपोर्ट नंबर है आप ऐसे link कर सकते हैं। जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हैं, ये वाला पिक्चर में, कि यहाँ पर आपका आधार नंबर दिया गया है आईडी वेरिफिकेशन की प्रूफ में, ठीक है ना। तो इधर हमको पासपोर्ट नंबर डालना पड़ेगा। क्यों डालना पड़ेगा? क्योंकि अगर जैसे ही एज ए लॉकडाउन लॉकडाउन जो है ये तो थोड़ा थोड़ा करके आप भी एज ए रिमूव हो रहा है, जैसे ही पूरा का पूरा रिमूव होएगा तो बहुत कंट्री जब आप ट्रैवल करने के लिए जाओगे तो उस टाइम आपको ये वैक्सीन सर्टिफिकेट अगर आप दिखाओगे तो आपको एज ए बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी मिलेगा। और ऐसा हो सकता है कि जो लोग वैक्सीन है उन्हीं लोगों को एज ए अलाउ हो दूसरे किसी कंट्री में। फिलहाल अभी तो आरटीपीसीआर टेस्ट चल ही रहा है सेवेंटी टू our का, राइट। तो कैसे वो हमारा जो वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट है उसके साथ पासपोर्ट का नंबर जो है उसको link कर सकते हैं। तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यहाँ पर रेड कलर के बटन के ऊपर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा और आपका प्यारा channel TechBitanAll को, और नोटिफिकेशन बेल को कर लीजिए ऑल। इसमें होगा ये कि मैं जब भी डालूंगा नया वीडियो उस वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी आपके पास सबसे पहले दोस्तों। तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना दोस्तों, राइट। तो सबसे पहले दोस्तों आपको आ जाना पड़ेगा ये वाला वेबसाइट में। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इस वेबसाइट में आपको आना पड़ेगा, राइट। इस वेबसाइट में आने के बाद दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा register sign in yourself ऐसे करके। तो जैसे ही आप इधर क्लिक करोगे नया वाला एक टैब ओपन हो जाएगा, राइट, कोविन एप्लीकेशन ऐसे कुछ करके। तो इधर आपने वैक्सीन लेने के टाइम पे जो मोबाइल नंबर यहाँ पर आपसे मांगा गया था, राइट, वो वाला मोबाइल नंबर आप यहाँ पर इंटर कीजिए, ध्यान से इंटर कीजिएगा। और एक बात, आपने जो पासपोर्ट नंबर जो डालिएगा वो एक ही बार आपको चांस मिलेगा, तो उसको भी थोड़ा ध्यान से डालिएगा, एकदम स्लोली आप उधर भी उसको डालिएगा। तो ओ टी पी हमारा आ गया है। तो यहाँ पर ओ टी पी डालने के बाद आप सिंपली वेरीफाई एंड प्रोसेस के ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद जितना भी बेनिफिशियरी आपका इस मोबाइल नंबर के साथ एज ए कनेक्टेड है उसका पूरा का पूरा लिस्ट दिख जाएगा। क्योंकि हमारे इस केस में एक ही है इसीलिए यहाँ पर एक ही मेंबर दिख रहा है, राइट। तो ये जो सर्टिफिकेट है इस सर्टिफिकेट के साथ Aadhaar card as a add किया गया है, इसके साथ हम पासपोर्ट नंबर ऐड करेंगे, राइट। तो सिंपली आप यहाँ पर क्लिक करेंगे रेस एंड इशू, यहाँ पर एकदम नीचे आइए दोस्तों, यहाँ पर देखिए add passport detail, right, raise and issue, उसके बाद ऐड पासपोर्ट डिटेल। आप इस काम को एकदम धीरे धीरे कीजिए, जल्दबाजी में मत कीजिए दोस्तों, ठीक है। तो सिंपली आप यहाँ पर क्लिक कीजिए।
अगर आपका इस मोबाइल के साथ, इस मोबाइल नंबर के साथ दो तीन अगर मेंबर ऐड इधर होता है, मैक्सिमम तो चार होता है, तो इधर उनका एज ए नेम दिख जाएगा, क्योंकि मेरे केस में एक ही है इसलिए एक ही बेनिफिशियरी का नेम इधर दिख रहा है। तो यहाँ पर नेम को सिलेक्ट कर लीजिए। अगर दो तीन है तो जिस जिसका पासपोर्ट के साथ वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट लिंक करना है उसका बेनिफिशियरी का नेम यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद पासपोर्ट में जो आपका पासपोर्ट नंबर होता है उसको आप ध्यान से डालिएगा, ठीक है ना। इधर गड़बड़ नहीं होना चाहिए, अगर गड़बड़ हो जाएगा तो पासपोर्ट नंबर डालना जब हो गया, पासपोर्ट नंबर डालने के बाद आप सिंपली यहाँ पर आप टिक मार्क कीजिए। जब तक आप इधर टिक मार्क नहीं करेंगे ये वाला ऑप्शन काम नहीं करेगा। इसको आप टिक कर लीजिए। टिक करने के बाद ये आपका ऑप्शन हो गया एक्टिव। उसके बाद हो सके तो पासपोर्ट नंबर को आप फिर से एक बार वेरीफाई कर लीजिए। उसके बाद सिंपली सबमिट रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप इधर क्लिक करेंगे तो आपको दिख जाएगा कि आपने जो रिक्वेस्ट भेजा वो अभी प्रोसेसिंग में है, यानी कि कोविन वालों के पास चला गया। अभी वो लोग उस बारे में विचार करेंगे और आपका मोबाइल में भी एस एम एस आ जाएगा कि आपने रिक्वेस्ट डाल दिया है, राइट। उसके बाद आप सिंपली बैक पे जाइए। इधर आप देख सकते थे इससे पहले इधर ट्रैक रिक्वेस्ट नहीं था, क्योंकि हमने एक रिक्वेस्ट डाल दिया तो इधर आपको दिख रहा होगा ट्रैक रिक्वेस्ट। ओके, सिंपली आप यहाँ पर ट्रैक रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करके देख सकते हैं आपने जो रिक्वेस्ट डाला उसका स्टेटस क्या है, क्या वो हो गया सक्सेसफुली या फिर अभी वो वेरिफिकेशन के लिए पेंडिंग में पड़ा हुआ है। तो इसका आपका जो स्टेटस है उधर आपको दिख जाएगा। तो जब आपको इधर सक्सेसफुल दिख रहा है, यानी कि मेरा जो सर्टिफिकेट है उसके साथ मेरा एज ए पासपोर्ट नंबर का लिंक सक्सेसफुली हो गया है, राइट। अगर आपको कुछ भी हेल्प चाहिए तो यहाँ पर नीचे आप उनका एक टेलीफोन नंबर और उनका एक मेल आईडी देख सकते हैं, इधर भी आप मेल कर सकते हैं। तो सिंपली अभी हम इसको डाउनलोड करके देखेंगे। सर्टिफिकेट के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा कुछ ही सेकंड के अंदर। ओके, ये आपका डाउनलोड भी हो गया। अभी हम इसको ओपन करके देखेंगे कि हमारा जो सर्टिफिकेट है उसके साथ क्या सच में ही सक्सेसफुली पासपोर्ट नंबर लिंक हुआ कि नहीं हुआ। जी हाँ दोस्तों, हमारा इधर हो गया है। इधर पहले दिख रहा था आपका आधार कार्ड, लेकिन इधर आपको अभी दिख रहा होगा पासपोर्ट नंबर। तो ये बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है दोस्तों, लेकिन पासपोर्ट नंबर डालने के टाइम पे एकदम ध्यान से आप इसको डालिएगा, right. So I hope video आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करके जरूर जाना दोस्तों, और जिन दोस्तों को पता नहीं उसके साथ ये वीडियो जरूर शेयर करना दोस्तों। मिलते हैं ऐसे ही किसी मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।